Hello students, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, आज हम class 7 के prachi publication बुक में से chapter 7 की सेकंड एक्सरसाइज को करने वाले हैं। लास्ट एक्सरसाइज हमने, अ, एंगल सम प्रॉपर्टी, इवन हमने एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से भी क्वेश्चंस उसमें किए थे। हालांकि हम सेम टाइप के एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो फिर से इस एक्सरसाइज में करने वाले हैं। सो होपफुली आपको जो लास्ट एक्सरसाइज है वो समझ आई होगी। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हालांकि लास्ट एक्सरसाइज का एक लास्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन उसमें रह गया था गलती से, तो इसको मैं इस एक्सरसाइज में इंक्लूड कर दूंगा। ओके, सो, लेकिन मैं लास्ट में इंक्लूड करूंगा, ठीक है। सो, अभी के लिए हम 7.2 एक्सरसाइज को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन क्या है, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है। In the following figure the value of x and y are respectively. हमें एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है, क्या है क्या नहीं है। तो देखिए, सिंपल सा तरीका है, एक्स और एक अस्सी डिग्री दोनों 180 डिग्री का एंगल बनाएंगे, है ना, किससे, लीनियर पेयर से। That means कि अगर हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है फर्स्ट पार्ट में, तो हम लिख सकते हैं x plus eighty degree is equal to one eighty degree. Reason क्या जाएगा, लीनियर पेयर, है ना। तो यहाँ से हम अगर x की वैल्यू निकालें तो कितनी आ रही है, 100 डिग्रीज आ रही है। और अब एक चीज़ आप नोटिस करोगे, रिस्पेक्टिवली बोला है, that means कि x की वैल्यू की बात पहले हो रही है तो x का रिजल्ट भी पहले ही लिखा गया होगा। तो x का रिजल्ट 100 आ रहा है, तो आप नोटिस करेंगे 100 सिर्फ इस सी पार्ट में है, स्टार्टिंग में, ना तो यहाँ है ना यहाँ है, है ना। तो that means कि option C is the right option. ऐसे सिचुएशन में आपको ये y की वैल्यू भी निकालने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली ये आ जाएगा। हालांकि हम y की वैल्यू निकाल के दिखा देते हैं। देखिए, y का निकालने का एक तरीका ये हो सकता है कि 120, क्योंकि यहाँ पर क्या है, एक्सटीरियर एंगल है, है ना। सो y और 80 इंटीरियर अपोजिट एंगल्स हैं, तो ऐसे सिचुएशन में हम y plus eighty degree is equal to one twenty degree के इक्वल लेकर चल सकते हैं। क्या लग जाएगा, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, है ना। तो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी की हेल्प से हमने ऐसा लिखा। तो यहाँ से y की वैल्यू अगर निकालें तो कितनी आएगी, 120 minus eighty, so it becomes 40 degree. So देखिए ऑप्शन सी में y की वैल्यू 40 डिग्री ही है, है ना। तो ये था हमारा फर्स्ट पार्ट। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। क्या है, in the adjoining figure the measure of sum of the angle are incline, uh, indicated, sorry, यानी कि कुछ एंगल्स हमें दिए गए हैं, the value of x and y respectively हमें बताना है। तो चलिए देखिए y की वैल्यू पहले निकाल लेते हैं, फिर x की वैल्यू भी निकाल लेंगे। तो देखिए y की वैल्यू हम फिर से फर्स्ट पार्ट की तरह कैसे लेके चल सकते हैं, y plus seventy degree is equal to one eighty degree, क्या आ जाएगा, लीनियर पेयर आ जाएगा, है ना। तो यहाँ से हम y की वैल्यू निकालें जो कि one eighty minus seventy degree किसके इक्वल आ रही है, सो y आ गया हंड्रेड एंड टेन डिग्री के इक्वल, है ना। सो फिलहाल हंड्रेड एंड टेन दो ऑप्शन में है लास्ट में y की वैल्यू निकालने के लिए। तो अब हम x की वैल्यू निकालते हैं। तो x यहाँ पर अब एक्सटीरियर का काम कर रहा है, तो इस एक्सटीरियर के इंटीरियर अपोजिट ये दो एंगल्स हैं y and forty, तो हम यहाँ पर लेकर चल सकते हैं। Now y plus forty is equal to x, क्या क्या प्रॉपर्टी लग गई, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लग गई। इस बार मैंने इसको शॉर्ट में लिख दिया, ठीक है। जबकि हमें y देखिए ऑलरेडी पता है, तो इसको वन बोल देते हैं कि hundred and ten plus forty degree is equal to x। तो ये y की वैल्यू कहाँ से आई, फ्रॉम वन से आ गई है, ठीक है। सो x की वैल्यू कितनी बन रही है, hundred and fifty degree. So hundred and fifty x की और y की हंड्रेड एंड टेन, ये ऑप्शन डी में मैच कर रहा है, है ना। सो ये था हमारा सेकेंड पार्ट। चलिए नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन करते हैं। In the following figure, two of the angles are uh, indicated. Where are the what are the measure of the ACX and ACB? So ACX हमारा ये एक्सटर्नल एंगल है एंड ACB हमारा ये इंटीरियर एंगल है। तो ऐसा करते हैं पहले एक्सटीरियर एंगल निकाल लेते हैं, जो कि एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से इन दोनों इंटीरियर अपोजिट एंगल्स के सम के इक्वल होगा, है ना। सो चलिए देखिए हम लेकर चल सकते हैं कि भाई एंगल ए सी एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, दो अपोजिट एंगल्स कौन कौन से हैं, एक तो बी ए सी और एक ए बी सी, है ना। बी ए ए बीच में है तो that means मैं इसकी बात कर रहा हूँ, और फिर यहाँ बी बीच में है that means मैं इसकी बात कर रहा हूँ। क्लियर। सो अब इनकी वैल्यूज़ रखें और वैल्यू से पहले बता दें एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, है ना। तो यहाँ से ए सी एक्स की वैल्यू हम बड़े आराम से अब निकाल सकते हैं, जो कि कितनी आ जाएगी, ये कितना गिवन है A fifty degree and that one is fifty five degree. ये वैल्यूज़ कहाँ से आई, ये हम गिवन या फ्रॉम फिगर बोल सकते हैं, ठीक है, कि फ्रॉम फिगर से हमें ये वैल्यूज़ मिली हैं। So basically A C X angle कितने डिग्री का हो गया, हंड्रेड एंड फाइव डिग्री का, और सॉरी हंड्रेड एंड फाइव लिखना था, हंड्रेड एंड फिफ्टी लिख दिया। सो हंड्रेड एंड फाइव डिग्रीज का आंसर आ गया। अब हम इसको वन बोल देते हैं। अब ये देखिए जो इंटीरियर ए सी बी निकालना है और ये जो एक्सटीरियर ए सी एक्स है, ये दोनों मिलकर क्या लीनियर पेयर नहीं बना रही है ना, तो हम उसी को यूज़ कर लेते हैं। Now angle A C B plus angle A C X, ये दोनों मिलकर 180 डिग्री का एडिशन देंगे हमें, किससे, लीनियर पेयर से। जबकि यहाँ से ए सी बी तो हमें निकालना है, जबकि A C X hundred and five degree का हमें ऑलरेडी पता है यहाँ पर, है ना, कहाँ से, फ्रॉम वन से हमें ये पता चला है। सो, अब ये हंड्रेड एंड फाइव को जब हम दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो दूसरी तरफ शिफ्ट होकर ये क्या बन जाएगा, हंड्रेड एंड सब्ट्रैक्शन में चला जाएगा। सो ए सी बी एंगल कितने डिग्री का आ गया, सेवेंटी फाइव डिग्री का आ गया, है ना। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू। चलिए नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन करते हैं। क्या है, in the figure given below A B D angle हमें निकालना है, ए बी डी ये, ठीक है। Also find A B C अगर सी एंगल ए बी सी के थ्री टाइम के इक्वल हो, तो ये बात की बात है। पहला क्वेश्चन अपना ये है, ठीक है, तो इस पर कंसंट्रेट करते हैं। तो ये जो एंगल है फिलहाल के लिए देखिए मैं इस लाइन को इग्नोर करता हूँ, ठीक है, कि इग्नोर कीजिए कि ये लाइन है ही नहीं। आपके पास ए बी डी एक Triangle है, ठीक है, ये वाला, और ये एक एक्सटीरियर एंगल बना रखा है बाहर। तो ये एक्सटीरियर एंगल इसके इंटीरियर अपोजिट ये दो एंगल्स हैं, इन दोनों के सम के इक्वल नहीं होगा, होगा ना, तो हम मेंशन कर देते हैं, क्योंकि अब देखिए हमारे पास एक से ज़्यादा Triangle है तो मेंशन भी कर देते हैं। In triangle A B D, A B D में एक्सटीरियर एंगल कौन सा बनेगा, बी ए सी, ये सौ डिग्री का, किसके इक्वल होगा, एंगल ए बी डी, यानी कि इसके plus angle A D B इस सत्तर के। तो कौन सी प्रॉपर्टी लग गई, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। या आप इन Triangle ये बोल के यहाँ लिख दीजिए कि यूजिंग एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, तो वो भी कर सकते हैं, या पहले कर लीजिए यूज़ और बाद में मेंशन कर दीजिए, ठीक है। सो अब ये देखिए हमें बी ए सी ऑलरेडी पता है हंड्रेड डिग्री का है, ए बी डी हमें फाइंड आउट करना है, एंड ये हमें सेवेंटी डिग्री का पता है। कैसे पता चला, फ्रॉम फिगर से हमें पता चला, ठीक है। सो सेवेंटी डिग्री लेफ्ट साइड में आएगा तो सब्ट्रैक्ट करेगा, हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, ए बी डी एंगल की, कितने degree, thirty degree. So A B D angle कितने डिग्री का आ गया, थर्टी डिग्री का। मे भी हमें इसकी ज़रूरत पड़े तो हम इसको इक्वेशन वन बोल देते हैं, ठीक है। अब आगे ये कह रहा है कि भाई जो एंगल सी है, एंगल सी ये रहा, अकेला ही है, है ना, तो ये A B C angle, A B ये एंगल एंगल इसके थ्री टाइम के इक्वल है, तो बताओ ये ए बी सी एंगल ही क्या होगा। तो ऐसा करते हैं, देखिए ए बी सी जो Triangle है उसमें एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प ले लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए, using angle sum property on triangle A B C, तो देखिए angle C plus angle A B C plus angle B A C, इन तीनों एंगल्स का एडिशन कितना होगा, 180, है ना। देखिए इनको तीन तीन लेटर्स में और इसको सिंगल लेटर में क्यों यूज़ किया, उसके पीछे का रीज़न आपको काफ़ी टाइम लास्ट एक्सरसाइज से बताता आ रहा हूँ, है ना, कि भाई ये बी पॉइंट और सी ए पॉइंट पर तो हमारे पास एक से ज़्यादा एंगल बन रहे हैं, इस वजह से हमने तीन लेटर्स की हेल्प ली, ठीक है। लेकिन सी पर अकेला एक ही एंगल बन रहा है, तो इसी वजह से उसको हम एक सिंगल लेटर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। सो अब ये देखिए यहाँ से हम ऐसा करते हैं कि एंगल सी के रिप्लेसमेंट में देखिए एंगल सी, इस एंगल सी को क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, three time of angle A B C, है ना। तो ये गिवन है। तो हमने क्या किया, इस सी की जगह three time of A B C लिख लिया, और जबकि ए बी सी हमारे पास ऑलरेडी है और बी ए सी जो है वो हंड्रेड डिग्री का गिवन है फिगर में, है ना। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, फ्रॉम गिवन एंड फिगर। देखिए सो सो तो फिगर से आया है और ये कहाँ से आया है, ये गिवन से आया है। क्लियर। सो अब ये देखिए three time of angle A B C and single time of A B C, कितने एंगल ए बी सी हो गए, four time angle A B C हो गए, है ना। और हंड्रेड दूसरी तरफ जाकर क्या करेगा, सब्ट्रैक्ट करेगा। So four time of angle A B C किसके इक्वल आ गया, एट्टी डिग्री के। सो अब हमें तो एंगल ए बी सी की वैल्यू चाहिए। सो फोर इधर मल्टीप्लाई से दूसरी तरफ जाकर क्या करेगा, डिवाइड करेगा। सो एंगल ए बी सी किसके इक्वल आ रहा है, ट्वेंटी डिग्री के इक्वल आ रहा है। क्लियर। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री जिसमें दो पार्ट्स थे। चलिए नेक्स्ट करते हैं question number four. In the figure given at right, हमें सबसे पहले तो ए सी डी एंगल निकालना है, ये एंगल जो कि बड़े आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि देखिए ए बी सी Triangle की बात करें तो इसमें ये ए सी डी वाला एंगल एक्सटीरियर है, तो ये इंटीरियर इन पंद्रह और चालीस दोनों अपोजिट एंगल्स के सम के इक्वल नहीं होगा, है ना। तो हम उसी की हेल्प लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट पार्ट के लिए हम क्या करने वाले हैं, यूजिंग Exterior angle property on triangle A B C, इस बार मैंने पहले मेंशन कर दी, ठीक है, प्रॉपर्टी को। तो देखिए यहाँ से क्या होगा कि एंगल ए सी डी किसके इक्वल आ जाएगा, angle B A C plus angle B के। बी पर एक ही एंगल बन रहा था, जबकि ए पर भी हमारे पास वैसे देखा जाए तो एक ही एंगल था, अकेले हम एंगल ए को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो अब यहाँ से देखिए ए सी डी एंगल की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि एंगल ए कितना है 15 डिग्री और एंगल बी कितना है 40 डिग्री, है ना। सो यहाँ से एंगल ए सी डी की वैल्यू कितनी आ रही है 55 डिग्रीज। क्लियर। अब हमें क्या निकालना है, ए ई डी एंगल निकालना है, ये वाला एक्सटीरियर एंगल निकालना है जो कि एक्चुअल में सी डी ई Triangle का एक्सटीरियर है। तो उसके लिए हम इस एक्सटीरियर के इंटीरियर अपोजिट एंगल्स की बात करें तो ये दोनों इंटीरियर अपोजिट एंगल्स हैं और उनमें से ये ए सी डी हम अभी अभी निकाल चुके हैं और दूसरा इंटीरियर हमें पहले से ही पता है। तो ऐसा करते हैं, इसको यूज़ तो करना ही है, वन बोल देते हैं, है ना। सो अब हम सेकंड पार्ट की बात करते हैं, फिर से मेंशन कर देते हैं using exterior angle property on triangle. इस बार कौन सा Triangle है, सी डी ई पर। तो कौन सा एक्सटीरियर एंगल है यहाँ पर, ए ई डी हमारा एक्सटीरियर है and A C D and E D C ये हमारे इंटीरियर अपोजिट एंगल्स हैं। क्लियर। तो ये वाला एंगल तो हमें निकालना है, जबकि ए सी डी कितने डिग्री का है, 55 डिग्री का, कहाँ से, फ्रॉम वन से, और ई डी सी कितना है, 52 डिग्री का। ये कहाँ से मिला हमें, ये हमें आ, फिगर से पता चला। तो हम मेंशन कर दें फ्रॉम वन एंड फिगर, है ना। ये वन से मिली वैल्यू और ये फिगर से मिली। क्लियर। तो इन दोनों को अब ऐड करें तो फाइनली हमारी ए डी ई की वैल्यू पता चल गई कितनी, 107 डिग्री। यही पूछा था, है ना। तो ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। क्या है, in the following given figure या जो भी है, फाइंड एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे आसान तरीके से देखिए, I think Y की वैल्यू निकाली जा सकती है, है ना, क्योंकि वाई एक्चुअल में इसके इंटीरियर 30 और 40 के सम के इक्वल होगा, है ना। सो हम ए बी डी एंगल पर काम कर लेते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि सबसे पहले इन्होंने वन पर एक्स बोला तो एक्स है, हमें तो एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यू चाहिए। आगे पीछे आप किसी की वैल्यू निकालें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्लियर। सो देखिए यूजिंग Exterior angle property on triangle A B D. देखिए ये हमारा ए बी डी Triangle है और इस पर एक्सटीरियर एंगल यहाँ बन रहा है, ये वाला, ठीक है। तो इस तरीके से हम काम कर रहे हैं। सो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली ये जो एंगल ए डी सी है किसके इक्वल होगा, angle B A D plus angle B के इक्वल नहीं होगा, है ना। जबकि ए डी सी को इन्होंने वाई बोल रखा है और B A D angle thirty degree का है और एंगल बी फोर्टी डिग्री का है। सो ये वैल्यूज़ कहाँ से आई, फ्रॉम फिगर से आई ये वैल्यूज़, है ना। सो वाई किसके इक्वल आ गया, सेवेंटी डिग्री के। क्लियर, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो अब ऐसा करते हैं, क्योंकि वाई और जेड आपस में कैसे हैं, लीनियर पेयर में है, है ना। तो अब हम उसकी हेल्प ले लेते हैं। नाउ वाई प्लस जेड किसके इक्वल आ जाएगा, 180 डिग्री। रेफरेंस क्या आ जाएगा, लीनियर पेयर। जबकि वाई कितने डिग्री का है, 70 डिग्री का है फ्रॉम वन से, है ना। इसका रेफरेंस हम दे देते हैं फ्रॉम वन। सो जेड किसके इक्वल आ गया, 180 degree minus 70 degree. So Z की वैल्यू आ रही है 110 डिग्री। क्लियर। अब इस जेड को आप ध्यान दें तो ये ए सी डी Triangle जो है इसके लिए ये एक्सटीरियर एंगल नहीं है, है ना। तो इसके अपोजिट इंटीरियर एंगल कौन से हैं, एक तो एक्स और एक ये 80। तो हम उसी को यूज़ कर लेते हैं कि ए सी डी Triangle पर अब हम एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगा लेते हैं, using exterior angle property on triangle A C D. हाँ, तो देखिए एक्सटर्नल कौन सा है, A D B, angle A D B, और इंटीरियर कौन सा है, angle C and C A D, angle C A D plus angle C, ये इंटीरियर अपोजिट एंगल थे। जबकि इसको ए डी बी को तो इन्होंने जेड बोल रखा है और सी ए डी हमें एक्स के इक्वल गिवन है और एंगल सी देखिए कितना है, 80 डिग्री का है, है ना। ये वैल्यूज कहाँ से आई, फ्रॉम फिगर से आई है, तो हमने फिगर बोल दिया, ठीक है। अब जेड की वैल्यू हमें ऑलरेडी 110 डिग्री पता है, उसके हमने जेड की वैल्यू रख दी। ये कहाँ से पता चला, फ्रॉम टू से हमें ये वैल्यूज़ के बारे में पता चला। अब बस हमें सिंप्लीफाई करना है, तो 80 डिग्री को लेफ्ट में शिफ्ट कर दें, सब्ट्रैक्शन में आ गई। सो एक्स कितने के इक्वल आ गया, 30 डिग्री के इक्वल आ गया। तो एक्स आ गया, जेड आ गया एंड वाई आ गया।
Clear? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 5। चलिए सिक्स्थ क्वेश्चन करते हैं। In a triangle an exterior angle at a vertex is 95 degree. एक रफ फिगर भी हम बना लेंगे। And it's one of the interior opposite angle is 55 degree. Okay, then all the angle of the triangle. तो मान लेते हैं हम एक Triangle बना लेते हैं, ये हमारा रिक्वायर्ड ABC Triangle बोल देते हैं। क्लियर? और ACD यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा। और इंटीरियर जो एंगल्स हैं वो अपोजिट, वो एंगल ए और एंगल बी है, तो उनमें से कोई एक एंगल इन्होंने दे रखा है, मान लीजिए ये दे रखा है 55 डिग्री का। ठीक है, सो हमें इसके बाकी एंगल्स निकालने हैं। एक तो ये एंगल ए और एंगल ये इंटीरियर सी, ठीक है, ACB। तो ऐसा करते हैं, एक तो हम एंगल ए की वैल्यू किससे निकाल सकते हैं, एंगल ए की वैल्यू हम निकाल सकते हैं एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से। ठीक है, सो ये देखिए हम क्या यूज करें, यूजिंग एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। अब ऑन Triangle बताने की ज़रूरत क्यों नहीं है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर एक्सटीरियर एंगल क्या हो जाएगा, ACD किसके इक्वल हो जाएगा, angle A plus angle B के। तो एंगल ACD 95 degree का है, एंगल ए हमें निकालना है, एंगल बी 55 डिग्री का है। सो 55 डिग्री को इधर शिफ्ट करें तो इधर आकर वो क्या करेगा, सब्ट्रैक्ट करेगा, है ना। सो, कितना बच गया, आई थिंक 40 डिग्री बच गया। सो एंगल ए कितने डिग्री का आ रहा है, 40 डिग्री का आ रहा है। क्लियर? नाउ अब हम एंगल ACB निकालते हैं, ये इंटीरियर, जो कि आप नोटिस करोगे ACD के क्या है, लीनियर पेयर में नहीं है, यानी कि इन दोनों का एडिशन 180 के इक्वल नहीं हो जाएगा, है ना। सो, इसको हम बोल देते हैं लीनियर पेयर। सो देखिए ये एंगल हमें निकालना है ACB, ACD हमें 95 डिग्री का पता है। सो, कहाँ से पता चली वैल्यू, फ्रॉम फिगर से, है ना। सो एंगल ACB की वैल्यू अगर हम निकालें तो क्या बन जाएगी, 180 degree minus 95 degree. So angle ACB कितना आ जाएगा, 85 डिग्री। अब इन्होंने क्या पूछा था, all the angles of the triangle बताने हैं, तो हम सारे एंगल बता देते हैं। Therefore all angles of the triangle are, एक तो देखो 55 इन्होंने खुद ही दे रखा है, है ना, एक हमने निकाला 40 डिग्री का एंड एक और कौन सा निकाला 85 डिग्री का। क्लियर? तो ये तीनों एंगल हो गए एक Triangle के इस पर्टिकुलर कंडीशन के अकॉर्डिंगली। चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं इस एक्सरसाइज का। यस, होपफुली लास्ट होगा। हाँ जी, देखिए, हाँ लास्ट टाइम की तरह मैं कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं चाह रहा। क्या कहा गया है, one of the exterior angle of the Triangle हमें 80 डिग्री गिवन है and the interior opposite angles are in the ratio five ratio three. So हमें एंगल्स बताने हैं Triangle के, फिर से तीनों एंगल बताने हैं, ठीक है। तो जब, जब भी हमें तीनों रेशियो, दो रेशियो, कुछ रेशियो दिया गया होता है, बात दो की या तीन की नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में हम कॉमन रेशियो मानते हैं, ठीक है। तो पहले एक्सटीरियर एंगल बता देते हैं कि भाई गिवन में एक्सटीरियर एंगल ऑफ Triangle कितना गिवन है, 80 डिग्री, एंड रेशियो भी गिवन है, ratio of interior opposite angles कितना गिवन है, five ratio three. So let करते हैं, let the common ratio be x मान लें, therefore two interior opposite angles are क्या क्या हो जाएंगे, ये x 5 और 3 दोनों के साथ लग जाएगा, five x and three x हो जाएंगे, ये दोनों एंगल पता चल गए। नाउ अब हम क्या करते हैं, एंगल सम, वो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी की हेल्प लेते हैं, using angle sum, sorry exterior angle property, angle sum property बोल गया मैं। एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली क्या हो जाएगा कि वो जो एक्सटीरियर एंगल और इंटीरियर एंगल्स का सम है, देखिए इंटीरियर एंगल्स ये हैं, उनका सम किसके इक्वल होगा, एक्सटीरियर एंगल के, तो five and three eight x, so x की वैल्यू कितनी आ रही है, एट्टी डिग्री बाई एट, जो कि कितना आ गया, टेन डिग्री के इक्वल आ गया, है ना। ये तो हमें इंटीरियर अपोजिट एंगल्स पता चले। देखो, therefore two interior opposite angles are क्या क्या हो जाएंगे, एक तो देखिए फाइव एक्स था तो फाइव इंटू टेन यानी कि फिफ्टी डिग्री, एंड दूसरा क्या था थ्री एक्स, तो एक्स की जगह टेन यानी कि thirty degree. Therefore third angle of triangle, तो तीसरा एंगल Triangle का निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए एक Triangle के आपको दो एंगल पता है, तो तीसरा एंगल निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, 180 में से इन दोनों एंगल्स को सब्ट्रैक्ट कर दें, है ना, जो दो एंगल हमें ऑलरेडी पता है। सो 180 में से 50 और 30 यानी कि 80 डिग्री को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो कितने डिग्री का आ गया, 100 डिग्री का आ गया। तो हम फाइनली बोल सकते हैं therefore all the angles of triangle are कितने कितने डिग्री के हैं, 50 degree, 30 degree and 100 degree, है ना। तो इसी के साथ हमारी सेकंड एक्सरसाइज हो जाती है कंप्लीट। होपफुली आपको ये एक्सरसाइज जो है वो समझ आई होगी। चलिए फर्स्ट एक्सरसाइज का जो एक क्वेश्चन बाकी था उसको कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। देखिए क्या था, find the sum of angle 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9 in the adjoining figure. इस फिगर में हमारे पास नौ डिफरेंट एंगल्स हैं, उनका हमें सम करना है। तो देखिए एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प से हमें ये करना होगा। कैसे करेंगे, देखिए using angle sum property on triangle, एक बार हम ए ई डी Triangle पे ही लेते हैं। देखिए सबसे लेफ्ट वाले Triangle पे, तो इसमें तीन एंगल कौन कौन से हैं, एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री है। तो इन तीनों का एडिशन कितना होगा, इन तीनों का एडिशन हमारे पास 180 डिग्री के इक्वल आ जाएगा, इसको वन बोल दें। अब फिर से हम एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प लेंगे, लेकिन इस बार किसी और दूसरे Triangle पर लेते हैं, on triangle A B D, बीच वाले Triangle पर ले लेते हैं। तो इसमें कौन कौन से एंगल है, देखिए angle four plus five plus six, तो इन तीनों का एडिशन भी कितना होगा, 180 डिग्री होगा, इसको टू बोल देते हैं। फिर से हम एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प लेंगे और इस बार हम किस पर यूज करेंगे, लास्ट जो Triangle बच गया राइट हैंड साइड में, कौन सा, बी सी डी Triangle, और इसमें कौन कौन से एंगल है, सेवन एट नाइन, तो इनका एडिशन भी Triangle की प्रॉपर्टी की एंगल सम प्रॉपर्टी की वजह से कितना होगा, 180, इसको थ्री बोल देते हैं। अब हमें सिंपली क्या करना है, इनको आपस में ऐड करना है। Adding equation one, equation two and equation three we have. तो ऐड कैसे करते हैं इक्वेशंस को, कि लेफ्ट साइड्स जो हैं वो लेफ्ट में ऐड होंगी और राइट साइड जो होती हैं जैसे ये, वो आपस में ऐड होंगी। तो देखिए लेफ्ट में one plus two plus three plus, second equation में four plus five plus six, फिर से थर्ड में सेवन प्लस एट प्लस नाइन किसके इक्वल आएगा, राइट हैंड साइड को जो एडिशन होगा राइट हैंड साइड का वो राइट हैंड साइड में लिखा जाएगा 180 degree plus 180 degree plus 180 degree. तो 18 को हम तीन बार ऐड करें तो कितना आ गया, 540 डिग्री। और देखिए हमें क्या निकालना था, सम ही तो निकालना था इन सभी का, है ना। तो ये देखिए हमने सम निकाल दिया एक से लेकर नौ तक का, कितना आ रहा है, 540 के इक्वल आ रहा है। तो ये था हमारा फर्स्ट एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। होपफुली आपको आज का मैटर समझ आया होगा। कंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कंटेंट आपको कैसा लगा है, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ।